हाई दोस्तों कैसे हैं आज जून 2019 से आप अच्छे होंगे और निप्टी पर अप्डिट लेके आये था जैसा मैंने आपको लास्ट वेडियो बोला ता आप जाके देख लेज़े फ्योर्ली उसी रेंजी में 740 बोला ता क्लोजियों होगा लगबग 788 पर क्लोजियों होगा इस बार भी वही रेंज है लेके साइद सटर्डे को एक कौश्यस पोजिशन खली मंडे को वेट कीजिएगा चाइना एंडिया का मीट है चाइना यूएस का मीट है उसको लेके फाई ने को बहुत जादा पोजिशन नहीं बनाई है और बनाई भी एक थोड़ा सेल करके बन लेकिन मुझे लगता है कि नेक्स्ट विक आपको मार्केट 11.650 तो टच करेगा ही करेगा और अगर उसको तोड़ने की कोशिश किया तो 11.400 का लेवल भी आपको देखने को नेक्स्ट विक में मिल सकता है चांक से वापस 90 परसेंट तो बेली से 10 परसेंट यह अपर है क्योंकि अभी भी एफाई में उतनी स्मार्ट पाइंग नहीं आई है जितनी मुझे लग रही है आनी चाहिए पी रिश्यों भी जो है 29 पर मैंटेन है पी रिश्यों भी कोई बहुत घटा नहीं है तो किसी भी तरह से मुझे भी अभी इसमार्ट बाइंग तो मजर नहीं आ रही है और अगर डेरिवेटिक में भी चार्ट देखें तो डेरिवेटिक में भी जो पोजिशन मन नहीं है 11900 पर बहुत ज्यादा उस पर सौट की पोजिशन है और 11700 पर तोड़ा देखेंगे सपोर्ट है 11900 पर इसिस्टेंस देख रहे है 11700 पर सपोर्ट देख रहा है हो सकता है नेक्स टुक आपको यही रेंडि में मार्केट क्लोज होता हुआ दिख सकता है आएव इसको डीटेल में देख लेते हैं निफ्टी 11788 पर क्लोज हुआ है बावन पॉइंड के साथ निगेटिव के प्राइस बैंक इंडियापूल इंफ्राटेल कोल इंडेसकरस बेंक और एफ़ाई की बात करें अब आज किया कि 28 जुन को 513 करोड की सेलिंग किया है और 28 जुन को डीयाए ने 182 करोड की बाइंग किया है और इसकी पी रिशियो देखें तो 28 27 जुन को जो है 29.00 सा 29.0 से व अगर हम FIDI की टोटल एक बार चेक कर लें क्या रहा है तो आज तो आपने देखा 513 कोड़ की है सेल है अप्टू 27 जून तक यहां अपडेट है और 27 जून तक ने 174 कोड़ का सेल था कैस में और 500 का आज एड़ कर देंगे तो 664 700 कोड़ का सेल होगा आज का ताप ने देख लिया 27 तक का अप्डेट देख लिए तो कैस में FII ने सेल किया एक सो 24 कोड़ का वह डिए ने बाई किया 340 कोड़ का कि फिर्ट ऑप्ष्ण में देखें इंडेक्स में तेरस्सट पचास क्रोल्र टीम की है फ्युच Cam और यहां पर एकी और से जार क्रोल की पंपbled यहां करा होगा रहले देखें इसको जाकर तो पहले हैं आप यहां पर सेल हुआ करता था min और अभी थोड़ा से इस मेहने आपको बाइन यहां पर देखने को मिलिए अगर हम मुचल फंड या बड़े रिमेस्टर की बात करें उन्होंने इकुटी में 6500 क्रोर की खरिदारी की है और यहां पर डेप्ट में 43,000 क्रोर की इकुटी में बढ़ाया है फाइ की बात करें तो फाइ भी थोड़ा थोड़ा मूब करते हुए दिख रहा है और यहां पर इकुटी में 500 क्रोर की बाइन की है डेप्ट में 7,000 क्रोर की बाइन की है पूरा नहीं आया है वो सहिद इस्पेस्पिक या चुजेबल तो हो चुके कि वायन उनको दिख रही है तो सहीध को आपको यहां पर आते होए दिख रहा है निप्टी 50 में देखे हैं अगर एवरेज देखें तो पांस दिन के डेमवें यह पूरा विक का क्लोजिंग हो गया है यह विकली है तो यह पांस दिनों और नौ दिन के विकली डेमा में 11727 पर उपन हुआ था और 1788 पर प्लोज हो दिया ना तो यह इसके उपर रेंज को जाकर के क्रॉस के 1881 कहीं पर भी इस पाइक गया हुआ है 910 का हाई बनाता 670 का लोग बनाता लेकिन में जो दाइरा रहा 11789 से लेकरके 11739 यही में दाइरा में यही खेलता रहा है मेंसिस ने 910 के वीकली यह देमा को तोड़ा नहीं 722 को और प्लोजिंग बेस पे कहीं पर भी और 703 को क्रॉस नहीं किया बल्क बेसिस पर अभी यह सपोर्ट लिया हुआ हो सकता है इसी के आसपास थोड़ा और नीचे 650 तक आते हुए आपको दिखे बहुत ज्यादा नहीं द सब्सक्राइब के साथ सेल हो रहा है तो यह एक कंसर्न है जो कि आपको वाचलिस्ट पर रखना चाहिए अगर इसको बॉलिंगर पर हम देखें डेली बैसिस पर तो इसने ग्यारा आठ से तानीस की लेबल को उपर किया कोशिस को किया उपर तोड़ने के लेकिन तोड़ा न की जरूर है मैं और मन्थ बेसिस पर हमार्य मां देखें तो कहीं न कहीं एक एक यह नर cricket मांड में रहने की की कोशिस कर रहा ऐं यह डरूर बेंदन ज़रूर आ रिया ओंपर किया हो तो जब में लाय तो यह डरूर यह ज़रूरा गी यह एक अच्छी बात है के दिला पुट में जाके देखे 160 पे देखेंगे पूट पे आज यह मेरीन की आहां पको देखेंगे यहां पे 40 की पोजीशन ऐपर, सब जिगा बंड़ा और सबसे ज़्यादा देखिए ग्यारा नौसों पर पंदर लाग 161350 से सौट का पोजीशन वाना है निस यहां कॉल की राइटिंग की जा रही है सौट की जा रही है वहीं पर देखेंगे तो सपोर्ट आपको देखें यहां पर देखने को मिल रहा है यहां पर भी चार्ट में देखने को मिल रहा है यहां पर भी ग्यारा 621 पर सपोर्ट बता रहा है और उपर गयारा 843 क्रोस करेगा तो उपर बाराजर भारतर की ओर जाएगा क्योंकि वहां सबसे ज़्यादा डेवेटी में पोजीशन देखें तो 23 लाग का है यह 23 लाग जो होंगे और 15 लाग इदर है क्यूमलेटिव आज का और 23 लाग टोटल तो यह जो सौट करके बैठे हैं अगर उपर की ओर गए यह बाइंट पोजीशन करें यह इनको उपर उठा करके बाराजर पहुचा देगा इसके कारण नहीं लगता ऐसा होगा और आपको 11600-128900 जब नीचे की ओर आए तो आप ऊपर का पोजीशन बनाएं जब उपर आये तो नीचे की पोजीशन बनाएं यह पोजीशन से 611 ची में तो सकता आप को देखने को मिलेगा बेरेस पोजीशन ज्यादा अच्शहे पॉजिशन में बढ़ना ज्यादा अच्छह और कि यह एक और बहुत अच्छा तो यह रहेगा कि आप इसको और हर पोजिशन पर देखिए दो लाग बढ़ता लिजा तो आज ही बनाएं तो यह अच्छा क्लोजिंग मेसिस में आप इसको यह बैल्यू हो सकता है चाहें तो पेपर टेड़ 11500 का 27 जुलाई की क्लोजिंग को आ इसको डिटेल में देखेंगे आज तो आज ही इसमें 19% का उपन इंट्रेस्ट है बाइंग में 96,000 पोजिशन है दीख रहा है और अगर एक बार इंडेक्स को भी देख ले हम तो इंडेक्स में जो गयन है बहुत अच्छा नहीं है सभी निगेटिव है बिक्स जो है दो यह जब बढ़ेगा चांसे से 15-15.50 तक जा सकता है बिक्स उपर और बढ़ सकता है और मार्केट आपको नीचे जाता हुआ दिख सकते हैं सेक्टरल इंडेक्स में देखें तो FMCG, PSU बैंक और रिलेटी आज की दिन अच्छा करते हैं आपको दिख रहे हैं हो सकता है यूज डिमेंड भी करेगा तो इस भी ही करेगा ज्यादा तो 11788 पर इस वीक की क्लोजिंग है चांसे से रेंज बाउंड नेक्स्ट भी मार्केट रा सकता है मेरा मार्केट में कोभी बाइंग और सेलिंग रेकॉम्बनेशन नहीं है आप जो भी करें अपने फानेसर डवा हुआ है लिवाड़ के लिख हार मार्केट- सकता है